हलो दोस्तों नमस्कार तो हम लोग आपको डिस्कस करने जा रहे हैं आपका कि जो आपका सेलनिटी में अनमली था और सोर्स अब दसाल्ट है तो एक तरह से कहा जाए तो आपको साल्ट का डिस्ट्रिमूशन हम लोग देखेंगे यहां पे और दूसरा जो हमारा टॉपिक रहे पहले हम लोग सोर्स डिसकस कर लेते हैं अब फिर जो आप डिसकस करेंगा तो चलिए सुरूआत करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे आपका सोर्स अब दा साल्ट की साल्ट के कौन कौन से सूर्स है ठीक है झाल झाल कि source of the salt की अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तो आपको क्या क्या है एक तो आपका यहाँ पर रिवर है ठीक है क्योंकि वह रिवर से फ्लो कर रही है लेंड से फ्लो कर रही है तो आज यह साल्ट को लेके जाएगी और समूतर में डिपोजिट करेगी उसके बाद में साइकलोन है साइकलोन चुकी है तुफानी हवा है तो यह भी ले जाके डिप क Positive तो आपको वह स्याहर अपका शीरिवर हो गयािस साइपलोन वह गया उसके बाद में आपका रहएं हो गया है हिक तो रीवर हो गया शाइपलोन हो गया रहएं हो गया और उसके बाद में वालकौनिक एरफ्चन हो तो वालकॉनिक इरफ्शन हो गया उसके बाद में मेट्रियोट्रिक फाल हो गया या एक तरह से कहा जाए तो एट्मॉस्फेरिक साल्च हो गया एट्मॉस्फेरिक साल्ट हो गया ठीक है तो यह कुछ major source of the salt है ठीक है अब यहाँ पे अगर हम बात करेंगे कि factor affecting the salt के बारे में कौन-कौन से यहाँ पर फेक्टर है जो वर्क करते हैं आपका तो अच्छाव आपका तो अच्छाव करेंगे का तो अग्यार एफेक्टिंग जो है आपका और सेलिनिटी के अगर हम बात करते हैं तो फेक्टर एफेक्टिंग सेलिनिटी में क्या-क्या होगा यहां पर कि तो देखो आप में जो पॉइंट है अगर हम यहाँ पर आहल को याद दिला है तो यहाँ माय पोइंट क्या है कर? के अगरियान थेल्वीस करता है कि साल को ड Porsi करता है और टेंपरेचर से ही को रिलेट करेगा आपका evaporation ओके तो temperature हो गया temperature से को रिलेट कर रहे हैं यहाँ पर evaporation हो गया उसके बाद में आपको दूसरा चीजह यहाँ पर यह होती है कि जो river है आपका तो मान लेजे कि आपका यह कोई आपको वाटर बोडि है और यहां से आपका यहां आपको यहां पे वाटर फोलो करके आ रहा है तो यहां पर चुकि सेलनेटी कम होगा क्यों कम होगा क्योंकि वहां पर क्या होगा वहां पर आपको यह जो इसा फ्रेस वाटर आके मिल ला तो यहां पर माज़ के पास में कि यहां पर यहां पर फ्रेस वाटर उसमें एड़ करते जाएगा उसके बाद मैं आपको जो करेंट्स रहता है जो वाटर करेंट है या करेंट कह लेजिए धारा कह लेजिए मैंटेन करता है आपका बैलेंस ऑफ साल्ट यहां पर आपको जो करेंट रहता है वो साल्ट के बैलेंस कर देता है ठीक है तो अब हम लोग थुरा सा यहां पर क्या बात करेंगे आपका तो अब हम लोग बात करेंगे आपका यहां पर salt के distribution की थोड़ा बात कर लेते हैं और salt के distribution की बात करने के बाद में फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे distribution of salt तो ocean body में salt का distribution दो तरह से होगा एक वर्टिकल होगा दूसरा वरिजेंटल होगा होरिजेंटल हो गया और दूसरा वर्टिकल हो गया ठीक है तो होरिजेंटल और वर्टिकल डिस्टिविशन अपसाल्ट हो गया तो होरिजेंटल या एक तरह से कहा जाए तो latitude वाइज भी इसको कहा जाता है इसको हम लोग लेटिटिविशन भी बोलते हैं हम लोग ठीक है तो यहां पे एक तरह से कहा जाए डिक्रीज होता है फ्रम एक्वेटर से पोल ठीक है तो यहां पे यह जो है सो आपको गट एक्सेप्ट हाइप प्रेशर बेल्ट को छोड़ के यहां पे क्या है कि वाटर नहीं एड होता है और बाकी जो रगिस्तान अग्रभी है यहां पे तो हाइप्रेश्ट प्रेशर बेल्ट को अगर छोड़ दिया जाए तो यहां पे चुकी लेस रहन होता है यहां पे आपका यहां एमाउंट बढ़ेगा बट अगर हम यहां पे छोड़ा सा पिक्चर बनाएं यह इस बेल्ट में अपको रहें यहां पे जो भी आपको महासागर होगा तो हम लोग इधर से इधर और तो यहां माइनस में घटेगा लेकिन यहां पर थोड़ा बढ़ जाएगा अब फिर घटते चला जाएगा ठीक है तो यह जो है आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पर यहां पर नहीं तो आप गलती कर देंगे ठीक है तो सलनीटी इंक्रीज होता है आपको कोस्ट लाइन टू दा ओपन या हाई सी में तो यहां पर आपको दूसरा पॉइंट है आपका कि सलनीटी इंक्रीज करता है तो कोस्ट लाइन से अगर आप अंदर जाएंगे तो आपको सलनीटी बढ़ा हुआ मिलेगा क्यों बढ़ा हुआ मिलेगा भई मालो कि आपका यहां कोई वाटर वड़ी है तो यहां से रिवर आ रही है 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 तो इसे लेयर में आपको क्या होगा वाटर एड होगा तो सलनीटी निगेटिव या माइनस मे मतलब कम होगा तो माल लोग यहां पर आपका 30 है तो यहां पर बीच में चुकि आपको जह सो एड नहीं होड़ा तो बीच में इसके अमाउंट बढ़ जाएगा और किनारे पर इसका माउंट क्या रहेगा कम रहेगा इस चीज़ को हमें हमेशा ध्यान रखना है नहीं तो मामला हो जाएगा गरबर तो अब हम लोग यहां पर बात करेंगे आपका बहुत करेंगे यहां पर चलिए शुरुवाद करते हैं तो यहां पर आपको एक तरह से कहा जाए तो वर्टिकल कि बॉटम अगर मॉव करने तो क्या होगा कि सलिटी क्या हो जाएगा अपका यह जब हम आप उपर साइन देते हैं तो सलिटी बढ़ रहा है और जब नीचे साइन देगा तो सलिटी घटेगा तो हम लोग जब भी आपका सी लेबल से अगर बॉटम के तरफ जाएंगे और साथ में जएसो यहाँ पे वाटर नहीं अट उड़ा है तो सलिटी बढ़ेगा तो वाटर के डेंसीटी भी बढ़ जाएगी ठीक है उसके बाद में सलाइन वाटर जएसो सेटल डाउन हो रहा है बॉटम पे वाई द लेस सलाइन वाटर जएसो कन्वेक्शनल करेंट कर ग्रूप में उपर उठेगा तो सलाइन वाटर जो होगा यहाँ पर सलाइन वाटर कर लेयर्स होगा तो लेयर्स अब दो सलाइन वाटर होगा तो आपका यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जाएंगे सलनेटी घटेगा उपर से नीचे यहाँ बढ़ेगा तो यहाँ पर आपको वर्टिकल डिस्टिविशन अप्यूर्ट हम लोगोंने सिख लिया है और यहाँ पर जो करनेट 확인 करता आपको कई है थ हого को यहाँ पर के करता है संदी тоб Auch कि यह आपका जो है यह दिस्टिविशन हो हो गया अब हम लोग यहां पर थुरा सा बात करेंगे आपका भाई अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आता है तो हम लोग बोलना भूल जाते हैं महनत बहुत लगता है तो पिड़क्या करके आप लोग सब्सक्राइब लाइक कॉमेंट शेयर जरूर कर दिजेगा यह एक टीचर के लिए रिवार्ड होता है यह इसके बोलना नहीं चाहिए यह तो आत्मियता होनी चाहिए आदमी के को यतना मैनत कर रहा है तो आप लोग ऐसा करन और में है यहां पे डास्तों आता है अब अशनयवार्ण चलेगा तो डास्ट और साल्ट के भी पार्टीकल रहें चलेगा प्रेंगे उक डास्त और साट के पाक्रिकल रहते हैं तो आपको उस एरिया में इ sprite grandpa को बढ़ा देते हैं तो जिस एरिया में साइक्लोन आएगा वहाँ पर सेलनीटी क्या होगा बढ़ जाएगा तो साइक्लोन के बाद में आपका वालकॉनिक जो आपको एरप्शन होता है तो जब वालकॉनिक इरप्शन होता है यहां पर तो वालकॉनिक इरप्शन में क्या होता है कि डॉस्ट और आस रहता है तो जो डॉस्ट और आस रहता है यह भी उस एरिया में अगर कोई आपका एक तरह से कहा जाए तो ओसन होगा तो यहां पर यह सेलनीटी को एडिशन करेगा ठीक है उसके बाद नेक्स्ट आपका हो गया कि जो आपका सेलनीटी को एफेक्ट करने वाले फेक्टर है तो इसमें एक तो होगा आपका की आपका रिवर वाटर हो गया तो यहां पर आपका पहला नंबर जो होगा वह रिवर का वाटर होगा दूसरा नंबर जो होगा वह जो एफेपोरेशन होगा ठीक है तो डिवर वाटर हो गया इवेपोरेशन हो गया उसके बाद में आपका जो तीसरा नंबर होगा यहां पर सेलनीटी खुद होगा क्योंकि इसके करन जो है सो करेंट का फ्लो सुरू हो जाता है तो यह हमारा हो गया सेलनीटी से लेटे जो बेसिक चीज था है को अब हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा शुरू करेंगे अपका तो यहां शुरू करेंगे थोड़ा सा जो आपको सेलनीटी का जो डिस्टिबूशन है और एक तरह से कहा जाता है कि अनमली अब दस सेलनीटी होता है उसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे ठीक है तो चलिए हम लोग शुरू कर रहे हैं यहां पर एनमली अब दस सेलनीटी कि तो